Ranbir Kapoor के पांच शब्दों ने 300 करोड़ के बजट का गेम बिगाड़ दिया है। मैं बात कर रही हूं ranbir kapoor की फिल्म Brahmastra की। ये फिल्म रिलीज के लिए तैयार है। ranbir alia इस फिल्म को प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन अब ये फिल्म boycott होने जा रही है और लोगों ने अभी से सोशल मीडिया पर इस फिल्म को boycott करना शुरू कर दिया है। इसके पीछे रीज़न है 11 साल पहले का एक इंटरव्यू जो ranbir kapoor ने दिया था और इस इंटरव्यू में कहे गए वो पांच शब्द अब इस पूरी फिल्म का गेम बिगाड़ रहे हैं। इस इंटरव्यू में ranbir kapoor ने बीफ को लेकर बात की थी। जब इंडिया में बीफ बैन का मामला गर्म था तब ranbir kapoor ने कहा था कि मुझे बीफ पसंद है, मैं बीफ ईटर हूँ।
I'm a more mutton, paya, beef. Red meat, red meat. Yeah. I'm a big beef guy. I'm a more mutton, paya, beef. Red meat, red meat. Yeah. I'm a big beef guy.
Social media पर ranbir की अब यही वीडियो वायरल हो रही है और लोग कह रहे हैं कि ये बीफ ईटर, बीफ खाने वाला अब Brahmastra में शिवा का रोल कर रहा है, हम इस फिल्म को नहीं देखेंगे। सोशल मीडिया पर ranbir kapoor की इसी वीडियो को वायरल किया जा रहा है, लोग शेयर कर रहे हैं और डिमांड कर रहे हैं कि इस फिल्म को बैन किया जाए। सबसे बड़ी बात, अगर Brahmastra फिल्म बैन होती है तो karan johar को इस फिल्म से बहुत बड़ा झटका लगेगा और बहुत भारी नुकसान होगा, क्योंकि अब तक की धर्मा की ये सबसे बड़े बजट की फिल्म है। इस फिल्म को ना सिर्फ बनने में छः साल लगे हैं, बल्कि 300 करोड़ के बजट से बनाई जा रही इस फिल्म के दो और पार्ट्स आएंगे, यानी कि तीन पार्ट्स में ये फिल्म आने वाली है। और अगर पहले ही पार्ट पर ऐसी controversy खड़ी हो जाएगी तो कह सकते हैं कि आने वाले दो पार्ट्स के लिए भी रास्ता मुश्किल हो जाएगा। अब ये सोचने वाली बात है कि इस बार boycott से क्या karan johar बच पाएंगे? इस boycott से बचने के लिए Karan क्या आइडिया लगाएंगे?
I'm a more mutton, paya, beef. Red meat, red meat. Yeah. I'm a big beef guy. I'm a more mutton, paya, beef. Red meat, red meat. Yeah. I'm a big beef guy.